तो इंडिया ललकार रहा है वेस्टर्न मीडिया को, और वो भी New York times, Washington post, CNN सबको ललकार रहे हैं। वो कह रहे हैं हमारे इंटरनल मामलात में दखल ना दें।
उन्होंने बोला कि भाई जो देश हैं जिनको कोर्ट जाना पड़ता है अपने इलेक्शन डिसाइड करने के लिए, वो हमको ज्ञान देंगे कि कैसे इलेक्शन करते हैं।
Countries who have to go to court to decide the result of their election are giving you today gyan about how to conduct your election.
जहां उनको डांटना होता है वो डांट देते हैं, जहां पे आवाज ऊंची करनी होती है ऊंची कर लेते हैं, जहां पे दूसरे को उसकी औकात दिखानी होती है दिखा देते हैं।
डॉक्टर साहब, आपको नहीं लगता हमारी लीडरशिप तो बोलती नहीं है, डरती है वेस्टर्न मीडिया से कि मीडिया हमारे ज्यादा खिलाफ ना हो जाए? आप तो इंडिया ललकार रहा है वेस्टर्न मीडिया को।
Well, External Affairs Minister S. Jayshankar has fired upon a mind jibe, uh, mind game jibe at Western media over the Indian polls.
This is the, the mind games today.
America ने बोला हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, वो कर देंगे, भागो यहाँ से, हमें लेना हम लेंगे, इंडिया है बॉस, तुम्हारी चाकरी करने के लिए पैदा नहीं हुआ, भागो यहाँ से।
इनको चक्कर आ रहे हैं उनकी 8.4% ग्रोथ देख देख।
अमेरिका है, अमेरिका ज्ञान दे सकता है, वेस्टर्न कंट्रीज ज्ञान दे सकते हैं, खुद इनके सारे घर के पर्दे फटे हों, हमारे घर का इंटीरियर इनको एक बार जरूर डिस्कस करना है दोस्तों।
Western media actually in some cases openly endorse candidates and endorse political parties in this country. I mean, they, they, they don't hide their preference.
अब डॉक्टर जयशंकर से बोला कि साहब भारत का जो इलेक्शन है उसमें विदेशी इतना इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, इंटरफियर कर रहे हैं, क्यों? तो उन्होंने दो तीन बातें बोली दोस्तों, और एक एक बात जो डॉक्टर जयशंकर की है ना, that is 24 carat gold, it's worth his weight in gold. उन्होंने बोला यार पिछले 200 साल से जो वेस्ट है ना वो डोमिनेट कर रहा है नैरेटिव, और वो इंडिया को एक खास जगह देखना चाहता है, वो इंडिया को एक खास लेंस से देखता है, और जब इंडिया उनकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरता तब उनको बेचैनी होती है। वो एक प्रकार का इंडिया देखना चाहते हैं, एक इंडिया जहां पे गरीबी है, एक इंडिया जो जी हुजूर बोले, एक इंडिया जो उनको यस सर बोले, और जब भी अमेरिका या यूरोपियन कंट्री कुछ बोले तो इंडिया बोले हाँ हाँ साहब आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं साहब, हम पूरी कोशिश करेंगे। ये चाहते हैं ये, और जब भारत नहीं करता तो इनको बहुत दिक्कत होती है, बहुत परेशानी होती है। तब ये लोग जाके क्या करते हैं आपको पता है, फिर इनका कोई फाउंडेशन है या फिर इनका कोई इंस्टीट्यूशन है जो अपनी लिस्ट निकालता है और ये बताता है कि भारत में लोकतंत्र जो है वो खतरे में है। भारत के बड़े-बड़े यूट्यूबर भी ये बोलते हैं लोकतंत्र खतरे में है। ये कोई इसका प्रूफ नहीं देते कि लोकतंत्र खतरे में क्यों है, कोई सबूत नहीं देते, बस है खतरे में। आपके लाखों दर लाखों, मिलियन दर मिलियन आपके सब्सक्राइबर हैं, रोज झूठ बोलोगे, रोज झूठ बोलोगे, रोज झूठ बोलोगे, कहीं दूर दराज इलाके में, कोई शहर में, कोई गांव में, कोई कस्बे में, कोई बस्ती में, कोई तो बेवकूफ होगा जो आपकी बात मान लेगा।
अब डॉक्टर जयशंकर और क्या बोल रहे हैं? डॉक्टर जयशंकर का यह कहना है कि यार देखो, आप चाहते हो भारत एक तरीके से रहे, भारत नहीं रहता वैसे, इसलिए आपको दिक्कत है। तो फिर आप क्या करेंगे? आप बोलेंगे भारत में लोकतंत्र खतरे में है, भारत में जो माइनॉरिटीज है ना, मुसलमान, मुसलमान खतरे में है, भारत में सब कुछ गड़बड़ हो रहा है। आप भारत के ऊपर प्रेशर डालने की कोशिश करेंगे। अच्छा, भारत ये सब प्रेशर लेता नहीं है, तो तब इनको बड़ी दिक्कत होती है कि भारत प्रेशर क्यों नहीं ले रहा। अब मैं आपको एक और चीज बताता हूं, दो तीन एग्जांपल आपको दे देता हूं कि डॉक्टर जयशंकर ने पॉइंट क्यों दिया। दोस्तों, जब आ, रूस ने यूक्रेन पर अटैक कर दिया था, आपको पता ही है, भारत ने तेल भी लिया, भारत ने एस फोर हंड्रेड सिस्टम्स भी लिया। अमेरिका ने बोला हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, वो कर देंगे, भागो यहां से, हमें लेना हम लेंगे, इंडिया है बॉस, तुम्हारी चाकरी करने के लिए पैदा नहीं हुआ, भागो यहां से। तो इंडिया ने जो चाहिए था इंडिया ने लिया। सैंक्शंस ईरान के ऊपर है, भारत ने कल परसों ही दस साल की डील साइन करी है चाबहार के लिए, और 375 मिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट, 375 मिलियन यूएस डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट ईरान में। वो फिर कह रहा है सैंक्शंस लगा, तो लगा दो ना यार, लगा दो सैंक्शंस, कहानी खत्म करो। हम मना कर रहे हैं, हम हाथ जोड़ के जा रहे हैं कि सैंक्शंस मत लगाओ, हम थर थर कांप रहे हैं। तो ये अमेरिकन की कोशिश है दबाने की, तुम हमारी बात मानो, हमारी तो ईरान से कोई लड़ाई नहीं है, तुम्हारी लड़ाई है, तुम सॉर्ट आउट हो ना यार इसको, हमारी तो कोई लड़ाई नहीं है, तुम्हारी लड़ाई है, तुम चाहते हो कि क्योंकि तुम्हारी लड़ाई है दुनिया भर लड़ाई मोल ले, तुम अपनी लड़ाई सॉर्ट आउट करो उससे। अच्छा, अब डॉक्टर जयशंकर ने इलेक्शंस के बारे में एक और दोस्तों बहुत बड़ी बात बोली। डॉक्टर जयशंकर ने यह बोला है कि भाई साहब देखो, वो लोग हमें ज्ञान दे रहे हैं चुनाव का, जो कि चुनाव के बाद खुद कोर्ट कचहरी जाते हैं कि कोर्ट ये डिसाइड करे, कोर्ट ये फैसला करे कि आखिर चुनाव जीता कौन था। यूएस में हुआ था ना डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन के बीच में इंसरेक्शन का केस चला है डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर, सत्ता का फोर्स इस्तेमाल करके, हथियार इस्तेमाल करके सत्ता को पलटने का इंसरेक्शन का केस उसके ऊपर चला है डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर। और भी दस केस और चल रहे हैं उसके ऊपर, लेकिन ये भी चला। कोर्ट कचहरी हो गई, कौन जीता? हमारे यहां तो नहीं होती कोर्ट कचहरी कि कौन जीता, कौन चुनाव जीता। आप चार तारीख को देख लेना, चार जून को। अभी जितने भी हल्ला कर रहे हैं, जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज हल्ला कर रहे हैं कि गेम बदल गया, ये ब-, ये सब अपना चूरन बेच रहे हैं, इनका कख गेम नहीं बदला, मैं आपको बता रहा हूं ये चार तारीख को। लेकिन हां, मैं ये मानता हूं कि इनमें इतनी डिसेंसी होगी कि चार तारीख की दोपहर या चार तारीख की शाम को ये मोदी जी को फोन करके बोल देंगे बहुत बहुत मुबारकबाद आपको। लेकिन और देशों में ऐसे नहीं होता। भारत में एक छोटी सी चीज हो जाए, अमेरिका में दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि अमेरिका और वेस्टर्न पावर्स को खुजली कब होती है। भारत में एक बंदा मर जाए, किसी एक्स वाई जेड की लिंचिंग हो जाए यहां पे, या मर्डर हो जाए यहां पे, everybody is in danger, minorities are in danger. वहां पे रेगुलरली असॉल्ट वेपन्स लेके स्कूल में जाके दस दस पंद्रह पंद्रह बच्चों को मार देते हैं अमेरिका में।
कोई ऐसा हफ्ता नहीं जाता जहां पे गन रिलेटेड मास किलिंग या मास वायलेंस ना हो। मैं एक दो को गोली मार दी, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। मॉल में घुस गए, स्कूल में घुस गए, लाइब्रेरी में घुस गए, शॉपिंग सेंटर में घुस गए, ठा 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 पार्किंग लॉट में उड़ा दिए चार पांच। ये हर हफ्ते अमेरिका में होता है, हर हफ्ते अमेरिका में होता है दोस्तों। कोई कुछ कहता है? अमेरिका, मैं आपको एक और चीज बताता हूं, आज मैं बोलने पे आया हूं तो पूरा बोल देता हूं। अमेरिका ने जब यहां पे अग्निवीर हुआ, ठीक है, अग्निवीर में आपका एक ओपिनियन हो सकता है, मेरा हो सकता है, हम इंडियंस हैं, हमारा हक है यार अग्री करने का, डिसएग्री करने का हमारा हक है। ये अमेरिका क्यों बीच में बोलता है? अमेरिका पता है क्या बोलता है? अमेरिका कहता है ये अग्निवीर का बड़ा मामला हो गया है भारत में और हम बड़े चिंतित हैं और हम बड़ी गहरी नजर से इसको देख रहे हैं। तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम गहरी नजर से देख रहे हो। हर साल अमेरिका में दोस्तों, हर साल अमेरिका में 6000 वेटरन्स आत्महत्या करते हैं। 6000 हर साल आत्महत्या करते हैं वो वेटरन्स जो कि American army, American navy, American air force, American marines में, यूएस मरीन्स में सर्व कर चुके हैं। वो वेटरन्स हर साल 6000 आत्महत्या करते हैं। ये हमें अग्निवीर का ज्ञान दे रहे हैं और दे रहे हैं। अमेरिका है, अमेरिका ज्ञान दे सकता है, वेस्टर्न कंट्रीज ज्ञान दे सकते हैं। खुद इनके सारे घर के पर्दे फटे हों, हमारे घर का इंटीरियर इनको एक बार जरूर डिस्कस करना है दोस्तों। और जब वेस्टर्न मीडिया ने पूरा ये बोल दिया है कि साहब भारत के ऊपर तो सैंक्शंस लग सकते हैं, और जो वेदांत पटेल हैं जो उनके डेप्यूटी स्पोक्स पर्सन हैं, I think state department के यूएस के, तो वेदांत पटेल जी ने हवाई फायर कर दिया कि भारत का बिना नाम लिए कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा कर देंगे और सैंक्शंस लग सकते हैं किसी भी देश के ऊपर। भारत का नाम नहीं लिया, किसी भी देश के ऊपर, जाहिर सी बात है इंडिया के ऊपर बात कर रहे थे। वेस्टर्न मीडिया ने खूब उछाला। डॉक्टर jayshankar ने सिंपल सी बात बोली कि it's a question of communicating, यार कर लेंगे बात, कर लेंगे बात ना, अमेरिका को अगर खुजली हो रही है बात कर लेंगे, आप आओ बात करो। It's a question of communicating, it's a question of convincing. आप ये देखिए, जहां पे आवाज ऊंची करनी है वहां पे आवाज ऊंची करी, जहां पे दूसरे को प्यार मोहब्बत से नीचे बैठाना है प्यार मोहब्बत से नीचे बैठाया, और जहां पे भारत की कहानी, भारत का नैरेटिव, भारत की स्टोरी आगे बढ़ानी है, डॉक्टर jayshankar पीछे नहीं हटे, ठोक के आगे बढ़ाया।